आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं बहुत सारी गर्भवती महिलाओं के मन की बात बता रही हूँ कि उनको ये समझ नहीं आता है कि गर्भ में हमारा बच्चा बिल्कुल स्वस्थ है या फिर अस्वस्थ है। आज मैं आपको स्वस्थ प्रेगनेंसी की कुछ निशानियां बताऊंगी क्योंकि आपको जो भी जानकारी मिलती है वो अल्ट्रासाउंड के जरिए आपको मिलती है, लेकिन पूरे टाइम आप अल्ट्रासाउंड नहीं करा रही होती हैं क्योंकि पहली अल्ट्रासाउंड जब होती है तो कुछ जानकारियाँ महिलाओं को मिलती है कि कितने सारे बच्चे हैं, यानी कि सिंगल प्रेगनेंसी है, ट्विंस हैं या फिर ट्रिपलेट है, इनका पता चलता है। दूसरी चीज़ पता चलती है कि बच्चे की पोजीशन क्या है, सैक कहाँ पर बन रहा है, कहाँ लोकेशन है उसकी, प्लेसेंटा कैसी है, इसकी जानकारी मिलती है। साथ ही साथ ये भी पता चलता है कि कितने हफ्ते की प्रेगनेंसी हुई है, बच्चे की ईडीडी कब होने वाली है या फिर बच्चे की हार्ट बीट क्या है, इन सब के बारे में ज़रूरी जानकारी आपको पहले अल्ट्रासाउंड के बारे में पता चलती है। लेकिन पूरे टाइम आप अल्ट्रासाउंड नहीं करा रही होती हैं क्योंकि मैक्सिमम आपको चार बार या पाँच बार आपको डॉक्टर बताती हैं या मिनिमम आप तीन बार भी कह सकते हैं कि आपकी अल्ट्रासाउंड होती है, क्योंकि उसके बाद जो आपकी अल्ट्रासाउंड होती है वो ग्यारह से बारह हफ्ते में होती है। फिर नेक्स्ट जो अल्ट्रासाउंड होता है वो बीस हफ्ते के पहले होता है, जिसे हम लोग लेवल टू एनोमली स्कैन बोलते हैं, और लास्ट में भी आपका अल्ट्रासाउंड होता है। लेकिन इन ड्यूरेशन के बीच में जो आपको ये ड्यूरेशन मिलती है उससे में आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपका बच्चा स्वस्थ है पूरी तरह से, क्योंकि कंफ्यूजन तो होती ही होती है, क्योंकि जब हम बच्चे को देख नहीं पा रहे हैं तो हम उसकी कैसे बातें समझ पाएंगे कि वो बच्चा बिल्कुल सेफ है। तो आज की इस वीडियो में यही सारी बातें डिस्कशन किया है मैंने। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे channel twins my world care पे बहुत बहुत स्वागत है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि जब भी आपका अल्ट्रासाउंड होता है आपको क्लियर पिक्चर पता चलती है कि बच्चा पूरी तरह से स्वस्थ है, और बच्चे की हर एक हफ्ते जो ग्रोथ होती है वो थोड़े-थोड़े ग्रोथ होती है, लेकिन वो ग्रोथ बिल्कुल नॉर्मल और कंटिन्यूअस बेसिस पे होना चाहिए। यानी कि जब बच्चा बिल्कुल छोटा होता है, एक मटर के दाने के बराबर होता है, लेकिन जैसे जैसे वीक्स बढ़ती है, जैसे जैसे मंथ बढ़ता है, उसकी साइज़ भी बड़ी होती है इन टर्म्स ऑफ उसकी हाइट, उसकी वेट, इन सब के हिसाब से देखा जाता है कि बच्चे की ग्रोथ कैसी जा रही है। लेकिन आपको गर्भ में कैसे पता चलेगा, तो उसका पहला लक्षण ये होता है कि महिलाओं को बेबी का मूवमेंट फील होना स्टार्ट हो जाएगा। अगर महिलाओं की ये सेकंड प्रेगनेंसी है तो महिला तीन महीने के बाद ही उनको क्विकनिंग स्टार्ट हो जाती है, यानी कि बच्चे की मूवमेंट उनको पता चलने लगती है। लेकिन अगर आपकी पहली प्रेगनेंसी है तो मे बी आपको चार पाँच महीने लग जाते हैं बच्चे की मूवमेंट फील करते हुए। तो इन सारी बातों को आपको समझना है कि बच्चे ने मूवमेंट किया है या फिर नहीं किया है, और पूरे चौबीस घंटे के अंदर दस से बारह टाइम्स आपका बच्चे को मूव करना ज़रूरी है। अगर इतने टाइम्स बच्चा मूव कर रहा है देन इट इज़ ओके, लेकिन अगर इससे कम है और आप जब देख रहे हैं कि बच्चे की मूवमेंट कम हो रही है या फिर बच्चा बहुत कम मूव कर रहा है तो उसके बाद ही आपको तुरंत एक्शन लेने की आवश्यकता है। थोड़ा सा आप चल करके देखिए, थोड़ा टहल करके देखिए, थोड़ा गर्म गुनगुना पानी पी करके देखिए या फिर कुछ मीठी चीज़ें खा करके देख लीजिए। अगर बच्चे की मूवमेंट स्टार्ट हो गई है then it is very okay, लेकिन अगर मूवमेंट स्टार्ट नहीं हुई है, कोई हलचल नहीं आ रही है, तो आप अपने जो डॉक्टर हैं उनसे आप ज़रूर संपर्क करें।
दूसरा लक्षण क्या होता है कि जैसे ही आपकी रिपोर्ट आती है, आपके बच्चे की एमनोटिक द्रव्य के बारे में पता चलता है, द्रव्य भी बिल्कुल सही है और जो रिसेंट आपका रिपोर्ट है वो बिल्कुल सही बता रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, तो इसमें आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तीसरा लक्षण ये है कि आपको कई बार जब नॉजियाटिक आप फील करती हैं, कई बार आपको मॉर्निंग सिकनेस होती है, इवनिंग सिकनेस होती है, तो वो आपकी pregnancy का एक बहुत ही सटीक लक्षण होता है। अगर ये सारे लक्षण नहीं दिखाई देंगे तो प्रॉब्लम की बात होती है कि बच्चा अंदर स्वस्थ नहीं है। अगर ये सारे सिम्टम दिखाई दे रहे हैं, आपकी बॉडी में चेंजेस आ रहे हैं, मे बी शायद आपकी मूड स्विंग्स में भी हो सकती है, मे बी शायद आपका फूड का एवर्जन भी हो सकता है। आपकी pregnancy जैसे जैसे एडवांस करती है आपकी बॉडी में चेंजेस भी आते हैं, तो उन चेंजेस को आपको नोटिस करना है। ये सारी चीज़ें हो रही हैं, इसका मतलब कि घर में बच्चा आपका पूरी तरह से स्वस्थ है। वहीं पर चौथा पॉइंट क्या होता है कि आप अपने पेट पे बनी हुई जो लाइन होती है उसको आप नोटिस करें। अगर पेट पे बनी हुई जो लाइन है वो डार्क हो रही है, आपके निप्पल का भी जो कलर है वो डार्क हो रहा है, आपकी बॉडी में चेंजेस आ रहे हैं, आपकी स्किन के कलर में चेंजेस आ रहे हैं, इसका मतलब कि आपकी pregnancy एडवांस हो रही है और pregnancy बिल्कुल सही है। अगर आप बच्चे की हलचल महसूस करते हैं, आप कुछ खाते हैं या चलते हैं, बच्चे को असर आ रहा है, आप चल रहे हैं, महसूस कर रहे हैं, तो उससे भी आप समझ सकते हैं कि बच्चा अंदर पूरी तरह से स्वस्थ है। वहीं पर छठी चीज़ क्या होती है कि आपको बच्चे का जैसे जैसे आपका जेस्टेशनल एज बढ़ेगा, बच्चे का भार भी आपको समझ में आ रहा है कि पेट पे आपको आपके आपको लग रहा है कि थोड़ा हेवीनेस लग रही है, या फिर जैसे जैसे आप तीसरे ट्राइमेस्टर में होते हैं आपको कुछ निचले अंगों से कुछ हल्का सा सिक्रीशन भी लगता है, जैसे कि आपको कुछ डिस्चार्जेस भी बढ़े हुए से लगते हैं। तो ये जो डिस्चार्जेस होते हैं वो नॉर्मल नहीं होते हैं। इस तरह से आपको समझना चाहिए कि कौन से डिस्चार्जेस नॉर्मल हैं और कौन से डिस्चार्जेस नॉर्मल नहीं है। तो मैं आपको यही बताना चाहूँगी कि अगर आपको ब्लीडिंग आ जाती है, म्यूकस प्लग का डिस्चार्ज हो जाता है आपके नौवें महीने में, तो उस टाइम पे डिलीवरी के संकेत हो सकते हैं। लेकिन अगर कुछ ऐसे डिस्चार्जेस हैं जैसे कि एमनोटिक द्रव्य का रप्चर होना, अगर इस तरह के डिस्चार्ज हैं इस टाइम पे आप उसको नॉर्मल ना समझिए, क्योंकि इस टाइम पे आपको इमीडिएट बेसिस पे अपने डॉक्टर से मिलने की आवश्यकता है। लेकिन कुछ ऐसे डिस्चार्जेस होते हैं जो कि बिल्कुल हल्के फुल्के, अगर आपको वाइट द्रव्य निकल गया हल्का सा, मतलब जो आपकी पेंटी में लगा हुआ एक स्पॉटिंग हो सकती है, दाग हो सकता है, या आपको हल्की फुल्की जैसे आपको लगेगा कि सफ़ेद पानी आ रहा है, तो उसको आप नॉर्मल कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि ये आपके बॉडी में जो चेंजेस हो रहे हैं उसके बारे में असर है कि आपकी pregnancy को इन्फेक्शन से बचाने के लिए जो आपका निचला अंग होता है वो खुद से वो डिस्चार्जेस को बढ़ा देता है। तो इस डिस्चार्जेस का मतलब होता है कि ये नॉर्मल है। लेकिन अगर कहीं पर भी ब्लीडिंग हो गई, आपको आपका एमनोटिक द्रव्य फट गया या फिर आपका म्यूकस प्लग का डिस्चार्ज हो गया, तो ये नॉर्मल नहीं है, ये आपके लेबर का संकेत होता है। तो उस टाइम पे ये आप बिल्कुल ना समझिए कि नहीं नहीं मेरा बच्चा बिल्कुल स्वस्थ है। उस टाइम पे घर में बैठने की भूल आप बिल्कुल ना करें। अगर आपका नौवां महीना नज़दीक लग गया है तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर विजिट कर लें। होपफुली इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर शेयर और सब्सक्राइब करें। मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक का जो मेरा पेज है उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching Twins My World Care.